आपका दोस्त है मैं जबती एक नई वीडियो के साथ हाजरे खिर्मत और सलाम वर्स करता हूँ मेरी आज की इस वीडियो को टाइटल है पी एन पी ट्रांस्टर टेस्टिंग यूजिंग डिजिटल मल्टिमेटर आज की इस वीडियो पे हम एक पी एन पी ट्रांस्टर जो के ए 1015 का नंबर एक डिजिटल मल्टिमेटर के जरीए से टेस्ट करने जा रहे है ट्रेंड टेस्ट करने से पहले हमें इसके बारे में बेसिक इंफरमेशन का पता होना चाहिए जैसके इसके पिन कनेक्शन है इस स्क्रीन पर दिखायाई जाने वगिन इस और स्लाइड में दिखायागए अगर इसके टर्मिनल ग्राउंन की तरफ हो तो आपके राइट साइड पर बेस टर्मिनल होगा संटर वाला कोलेक्टर और वे लेट साइड पे मेंटर टर्मिनल होगा Equipment and material required No.1 Digital Multimeter No.2 PNP Transistor A10-15 No.3 Breadboard Optional सबसे पहले forward bias test जो कि हम base to collector test करेंगे इसमें base पर जा है negative प्राब और collector पर positive प्राब लगाई है इस तरह से base to collector forward bias हो चुका है और जो कि एक low resistance के indication देगा low resistance की जो value है वो 697 ohm है और इसके बाद जो है हम इसके दूसरे junction को test करने के लिए जाएंगे उस सुरत में हम collector से red probe उतार कर जाएंगे बेस पर black probe उसी तरह से लगा रहेगा और इस तरह से base to emitter दूसरे junction जा है यह भी final bias में test हो गया इसमें इसके resistance 702 ohm नजर आ रही है जो कि उसके closest है अब हम इसको reverse bias में test करेंगे मेंटो से के prop को change करेंगे बेस पर red probe और collector पर जाएंगे वो black probe लगाया तो इस तरह से reverse bias में turn हो गया इस सुरत में इसके resistance infinity नजर आएगी अब इसके बाद हम इसके base to emitter reverse में test करने के लिए जा रहे है base पर वोई पर और collector से हमने black उतार के emitter पर लगाया तो इस सुरत में इसके resistance हमें उसी तरह से मिल रहे है अब हम इसके link के test करने के लिए जो के collector to emitter होता है कोई सा पर भी collector पर लगा दें emitter पर लगा दें या emitter पर लगा दें collector पर लगा दें इस सुरत में ये high resistance होगी यानि infinity होगी इस सुरत में इसमें infinity reading बिलेगी जो इस बात की indication है कि ट्राजिटर जाए इसके अंदर किसी किसम की दोनों जंक्षन में leakage नहीं है अगर leakage होगी तो ये खराब होगा इस सुरत में अब हम इसके collector पर ब्लैक पर लगा पर लगाया तो इस सुरत में भी हमें इसकी same बुही condition मिली यानि कि इसके अंदर leakage नहीं है अब भी ये infinity resistance की reading दे रहा है अगर ये reading low resistance होती तो ये faulty होता थैंक्स वार वाचिंग इस वीडियो फ्रेंड्स इस तरह से आज के ये वीडियो इससताम पजीर होती है आपसे अजाज़त चाहूँगा अल्ला रब लिज़त हम साब का आम ये नासर अल्ला आफिज बेस्ट अफलग अल्ला झाल अल्ला रह जब स्क्ट ट्वरण पया वीडियो ये वीड़ खिनान झाल